इसकार सबी को मैं मत्तु केवट मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से कक्छा दूसरी विशेभाशा की देखिए बालगीत है सुनो और दहराओ और पार्ट साथ है चंदा मामा तो इस कविता का मैं वाचन मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से करके बता रहा हूँ तो आएए देखिए इस कविता का वाचन हम किस तरह से करते हैं नील गगन के चंदा जी ठाठ बड़ा दिखलाते हो सोने जैसा रूप लिए राजा बन इठ लाते हो पंख नहीं तुमको फिर भी पंची बन उड़ जाते हो जुंडो बीच सितारों के पच्छी राज बन जाते हो आगे देखिए जंगल नदी पहाड़ों पर घूमते रात बिताते हो याद से फिर भी हम सब के छट पर खेलने आते हो भैया तुम धरती मा के मामा हमको लगते हो इसी लिए क्या प्यार से तुम देख हमें मुस्काते हो तो एक बार और देखिए इस चित्रों के माध्यम से बच्चों ने किस तरह से चंदा मामा को कविता का वाचन किया है और इसका वाचन एक बार हम फिर से देखते हैं किस तरह से है चंदा मामा का वाचन नील गगन के चंदा जी ठाठ बड़ा दिखलाते हो सोने जैसा रूप लिए राजा बन इठलाते हो पंख नहीं तुम को फिर भी पंची बन उड़ जा पाते हो जुंडों बीच सितारों के पंची राज बन जाते हो जंगल नदी पहाडों पर घुमते रात बिताते हो याद से फिर भी हम सब के च्छत पर खेलने आते हो भाई या तुम धरती मा के मामा हमको लगते हो इसी लिए क्या प्यार से तुम देख हमें मुश्काते हो तो इस तरह से आप इस वीडियो के माद्ध्यम से चंदा मामा इस कविता का वाचन करिए लेखन करिए स्रोन करिए और मेरे आगे आने वाले वीडियो के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें बेल आइकन को दबाएं धान्यवात सभी को